आज मैं आपको बना करके दिखाने वाली हूँ matar pulao की बहुत ही बेहतरीन सी रेसिपी, जो बहुत ही जल्दी और आसान तरीके से बन जाती है। यहाँ पे मैंने लिया है गोविंद भोग चावल हाफ के जी। ये छोटे दाने वाले चावल है तो इसकी खुशबू बहुत अच्छी होती है और इसका pulao भी बहुत ही बेहतरीन बनता है। साथ ही मैंने यहाँ पे लिया है मटर, ये बिल्कुल ताज़ी और फ्रेश मटर है। साथ ही साथ मैंने यहाँ पे लिया है तीन मीडियम साइज़ के प्याज और इसको मैंने बिल्कुल बारीक बारीक इस तरह से काट लिया है। और कुछ खड़े गरम मसाले मैंने यहाँ पे लिए हैं, जिसमें है छोटी बड़ी इलायची, लौंग, दालचीनी का टुकड़ा, सहजीरा, कबाब चीनी और टेस्ट के हिसाब से मैंने लिया है नमक, साथ ही एक चम्मच चीनी, एक नींबू का स्लाइस और दो तेज़पत्ता और कुछ ड्राई फ्रूट्स भी मैं इसमें डालूंगी, तो जिसमें मैंने लिया है काजू और किशमिश। आप चाहे तो और भी ड्राई फ्रूट्स इसमें डाल सकते हैं। और दो चम्मच मैंने लिया है घी और दो चम्मच मैंने लिया है रिफाइंड। तो सबसे पहले मैं घी और रिफाइंड को एक बर्तन में डाल दूंगी और इसे गर्म कर लूँगी। उसके बाद मैं इसमें डालूंगी काजू और किशमिश को। तो इसे थोड़ी देर फ्राई कर लूँगी, थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा, उसके बाद मैं इसे निकाल लूँगी। तो ये देखिए काजू और किशमिश जो है वो थोड़ी सी फ्राई हो चुकी है, इसे मैं निकाल लेती हूँ। उसके बाद मैं इसमें प्याज को डाल करके लाल फ्राई कर लूँगी। तीन से चार मिनट लगते हैं, प्याज जो है वो अच्छे से फ्राई हो जाती है। तो इसे लाल फ्राई करना है इस तरह से। ये देखिए प्याज जो है वो फ्राई हो चुका है, इसे मैंने निकाल लिया है। अब इसी घी में मैं डाल देती हूँ खड़े गरम मसाले और एक से दो सेकेंड इसे चला लूँगी। उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी मटर को। तो सबसे पहले मैं मटर को डालकर इसे थोड़ी देर फ्राई करती हूँ, दो से तीन मिनट इसे फ्राई कर लूँगी। तो ये देखिए मटर फ्राई हो चुके हैं। अब मैं इसमें डाल देती हूँ चावल। तो चावल को मैंने धो लिया था और उसे एक जाली में रख दिया था ताकि उसका सारा पानी निकल जाए। और चावल और मटर को मैं चार से पाँच मिनट भून लूँगी। pulao बनाने से पहले अगर चावल को भून लिया जाए अच्छे से चार से पाँच मिनट तो इसका pulao जो है बहुत ही बेहतरीन बनता है। तो इसीलिए मैं पहले चावल को अच्छे से चार से पाँच मिनट तक भून लेती हूँ। तो ये देखिए चार पाँच मिनट मैंने चावल और मटर को अच्छे से भून लिया है। उसके बाद मैं इसमें डाल दूंगी नमक। अभी मटर है इसलिए मैं मटर के साथ भून रही हूँ, अगर मटर ना रहे तो भी आप चावल को अच्छे से चार पाँच मिनट भून लें। और इस साथ ही साथ मैंने इसमें डाल दिया है एक चम्मच चीनी। तो चीनी डालने से क्या होता है कि चावल जो है वो हर एक दाना अलग अलग उसका रहता है और चावल टूटती भी नहीं है।
और अब मैं इसमें डाल दूँगी पानी को। तो जितना मैंने चावल लिया था उसका डबल पानी इसमें मैं डाल देती हूँ। और पानी को पहले से ही मैंने बॉईल कर लिया था। तो जितना चावल लेंगे, अगर उसका डबल पानी डालेंगे तो pulao जो है वो बिल्कुल परफेक्ट बन करके तैयार होगी। उसके बाद मैं इसे एक बार फिर से चला लेती हूँ अच्छे से, ताकि नमक और चीनी जो है वो बहुत अच्छे से पानी में घुल जाए। उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी तेज़पत्ता, साथ ही मैं इसमें डाल दूँगी नींबू का रस। तो नींबू का रस डालने से चावल जो है वो बिल्कुल वाइट दिखती है और इससे भी चावल के दाने बिल्कुल अलग-अलग और खिले-खिले नज़र आएंगे। और इसे मैं एक बार चला लूँगी। चलाने के बाद मैं इसे 10 मिनट ढक करके हाई फ्लेम पे पका लूँगी। तो 10 मिनट मैंने इसे पका लिया है। उसके बाद ढक्कन हटा करके मैं इसे एक बार अच्छे से चला लूँगी। उसके बाद फिर से 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर मैं इसे ढककर फिर से पकने के लिए रख दूँगी। और 10 मिनट हो चुके हैं। उसके बाद मैं फिर से इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। और चावल के दाने अभी थोड़े से और पकने बाकी हैं, तो इसके पहले मैं इसमें डाल देती हूँ थोड़ा सा फ्राई प्याज और इसे ढक करके बिल्कुल लो फ्लेम पे फिर से मैं 5 से 7 मिनट के लिए छोड़ दूंगी दम पे। तो ये देखिए प्याज को मैंने डाल दिया है और ढक्कन लगाकर इसे 5 से 7 मिनट के लिए मैंने बिल्कुल लो फ्लेम पे छोड़ दिया था, ताकि चावल जो है वो थोड़े से और अच्छे से पक जाए। बहुत ही बेहतरीन matar pulao बन करके तैयार हो चुका है। जो प्याज मैंने इसमें डाला था उसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। उसके बाद मैंने गैस को ऑफ कर दिया है। फिर से मैं इसमें डाल देती हूँ फ्राई प्याज को और फ्राई काजू और किशमिश को। तो ये देखिए matar pulao की रेसिपी बन करके तैयार हो चुकी है। तो कैसी लगी आपको मेरे matar pulao की रेसिपी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और subscribe कर दें।